BAMS के शेड्यूल्स आ गए हैं, Registration आपको ओपन हो चुका है, 22 तारीख से ओपन हो गया है। Hello to all my dear students and parents, मेरा नाम है रवि वर्मा और आज मैं फिर आया हूं आपके सामने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। जैसा कि आपको पता है कि एमबीबीएस और बीडीएस की Counselling के बाद, that is cgdme की जो Counselling हो जाती है, उसके बाद हमारे यहाँ BAMS, BHMS, BUMS की Counselling होती है, जिसको हम लोग आयुष Counselling भी बोलते हैं। तो उसका नोटिफिकेशन आपको आज सुबह रिलीज हो गया है। उसके हिसाब से जो शेड्यूल्स हैं उसके अंतर्गत आप 2 अक्टूबर तक Registration करा सकते हैं और 3 अक्टूबर तक चॉइस फिल कर सकते हैं। पहले होता था क्या कि आयुष Counselling जो होती थी उसमें आपको Registration ऑनलाइन करना था, चॉइस और ऑप्शन फिलिंग आपको ऑफलाइन करना था और ऑफलाइन रिपोर्ट करना था। पर इस बार ऐसा नहीं है, इस बार आपको चॉइस फिलिंग भी आपको ऑनलाइन ही है और ये नोटिस में दिया हुआ है। इसको हम लोग और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। तो चलिए आते हैं हम लोग वापस से नोटिस में। आप ये देख सकते हैं ऊपर में आपको विभाग का नाम लिखा हुआ है, cgdme संचालनालय आयुर्वेद योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा यूनानी सिद्ध एवं होम्योपैथी आयुष chhattisgarh. मतलब यूनानी, होम्योपैथी और जो आपको योगा थेरेपी होती है उसकी Counselling, जिसको हम लोग शॉर्ट में सबको मिला के आयुष बोलते हैं। एड्रेस आपको वही नया रायपुर का दिया हुआ, सेम एड्रेस है जो आपका cgdme का है, ठीक है। अब इसको पढ़ेंगे हम लोग। जो बच्चे BAMS का या वेट कर रहे थे, आपको, आप उनको प्लीज बता दीजिएगा कि BAMS के शेड्यूल्स आ गए हैं, Registration आपको ओपन हो चुका है, 22 तारीख से ओपन हो गया है और ये आपको 2 तारीख तक चलेगा, 22 सितंबर। चलिए देखिए क्या लिखा हुआ, BAMS, BHMS, BNYMS। तो BAMS मतलब bachelor of Ayurvedic medical science, BHMS bachelor of homeopathy medical science और BNYMS मतलब बैचलर ऑफ एन मतलब bachelor of natural and yoga science. पाठ्यक्रमों में सत्र 2023-24 में राज्य कोटे एवं निजी महाविद्यालयों के ऑल इंडिया कोटे की सीटों पर प्रवेश हेतु ऑनलाइन आवेदन सूचना। देखिए होता क्या है, कॉलेज दो तरह के होते हैं, एक होता है गवर्नमेंट और एक होता है प्राइवेट। गवर्नमेंट अपने यहाँ सिर्फ दो कॉलेजेस हैं, एक आपको रायपुर में है जो आयुर्वेदिक कॉलेज और एक बिलासपुर में है जो आयुर्वेदिक कॉलेज है। उसका पूरा डिटेल मैं आपको बताऊंगा कि कितने कितने कॉलेज हैं, क्या क्या है, ठीक है। तो ये जो दो कॉलेजेस हैं इनका जो सीट्स है ये सब आपको इसमें दिया हुआ है, पहले हम लोग इसको समझ लेते हैं, ठीक है। तो आप ये देख सकते हैं उसमें कौन-कौन से बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं जो ट्वेल्थ पास हैं और जिन्होंने physics, chemistry, biology and English as a subject twelfth class पढ़ा है, ठीक है। बाकी सारी चीज़ें तो आपको बिल्कुल सेम है, ठीक है, देख सकते हैं। अच्छा, विषय की बात किया जाए तो BAMS, BHMS पाठ्यक्रम के राज्य कोटे एवं निजी महाविद्यालय में, मतलब इसमें आपको मैं समझा देता हूँ, ये आपको छह शेड्यूल्स है, शायद आप समझ नहीं पाएंगे। मैं आपको अच्छे से ये बताता हूँ कि देखिए दो तरह के कॉलेजेस होते हैं, एक होता है गवर्नमेंट और दूसरा होता है प्राइवेट।
ठीक है। तो गवर्नमेंट में पचासी परसेंट जो आपको स्टेट कोटा का होता है वो, और प्राइवेट में टोटल हंड्रेड परसेंट, ये आपको इस इस Counselling से फिल होगा। प्राइवेट में हंड्रेड परसेंट है, लेकिन इन्होंने पचासी और पंद्रह बाइफर्केट करके इस चीज को लिखा है। मतलब आपको पचासी परसेंट मतलब स्टेट कोटा और पंद्रह परसेंट मतलब ऑल इंडिया कोटा, हालांकि हंड्रेड परसेंट आपको इसी से फिल होगा। और इसका Registration का डेट भी इन्होंने लगाया है कि B M S, B H M S पाठ्यक्रम के राज्य एवं निजी महाविद्यालयों के ऑल इंडिया कोटे की, जैसे निजी महाविद्यालयों के ऑल इंडिया कोटे की सीट की है तो निजी महाविद्यालयों के राज्य सीट भी लास्ट आपको बाईस तारीख से शुरू होगा, दो अक्टूबर लास्ट है। चॉइस फिलिंग जो है ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ तिथि। अच्छा, इसमें एक ये है कि जैसे आप देख सकते हैं कि तीन कोर्सेज है, ठीक है, B A M S, B H M S और B N Y M S. तो इसका अलग एक Registration में आपका काम हो जाएगा, मतलब एक Registration आप करेंगे तो इन दोनों कोर्सेज के लिए आप एलिजिबल होंगे, लेकिन इस कोर्स का आपको अलग से एक Registration करना होगा। ये बात इसमें लिखा हुआ है। तो वही बात लिखा हुआ है कि दोनों का मतलब दोनों कोर्सेज का Registration आपको अलग अलग हो लगा। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ B M S, B H M S पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु संस्था का चयन, ठीक है, वो आपको कब से कब तक होगा, बाईस सितंबर से तीन अक्टूबर तक। संस्था चयन आपको ऑनलाइन इस बार किया जा रहा है, ये बहुत बड़ी बात है, ठीक है। मतलब समझिए कि धीरे धीरे सारी चीज़ें ऑनलाइन ही हो रही हैं, क्योंकि ये पारदर्शी रहता है और बेटर आपको सर्विसेज मिलता है, परेशान होने की जरूरत नहीं, कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। आप चाहें तो इस नोटिस को एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि जो आपका Registration है वो आपको पंद्रह सौ रुपया लगेगा अगर आप वो दोनों कोर्सेज के लिए, मतलब बी एम एस या बी एच एम एस या फिर बी वाई एम एस, मतलब इसका अलग से Registration होगा। तो इन तीनों कोर्सेज के लिए अगर आप अनारक्षित श्रेणी से हैं, जैसे आप अ, अनारक्षित श्रेणी मतलब जनरल से हैं, यूआर से अनरिजर्व से हैं, तो आपको पंद्रह सौ ले लगेगा। और अगर एस सी, एस टी या ई डब्ल्यू एस से हैं तो आपको नौ सौ रुपया लगेगा। और जो ऑल इंडिया कोटा का है प्राइवेट, प्राइवेट कॉलेज का, उसके लिए आपको नौ, उसके लिए भी आपको पंद्रह सौ रुपया लगेगा, ठीक है। I hope आप ये शेड्यूल समझ गए होंगे, है ना। नहीं समझे तो एक बार और इसको पढ़ लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पे कितने कॉलेजेस हैं, मैं आपको यहाँ पे बताने की कोशिश करता हूँ। देखिए आप ये देख सकते हैं कि सबसे पहले यहाँ पे कोर्स वाइज लिखा हुआ है। तो कोर्स वाइज अगर देखिएगा तो ये आपको गवर्नमेंट है, है ना। पहले बी ए एम एस का देखते हैं। बी ए एम एस का ये बी ए एम एस कोर्सेज के बारे में, तो ये आपको जो चंद्रखुरी में है राजीव लोचन, ये आपको प्राइवेट है, ठीक है। ये भी आपको प्राइवेट है और ये भी आपको प्राइवेट है और ये भी आपको प्राइवेट है। मतलब बी ए एम एस में चार प्राइवेट कॉलेज है और उसका जो ऑल इंडिया सीट है नौ पंद्रह नौ नौ, अपन दोनों के लिए एलिजिबल है। जो chhattisgarh के बच्चे हैं वो chhattisgarh कोटे के लिए और ऑल इंडिया कोटे के लिए दोनों के लिए एलिजिबल है, लेकिन जो बाहर के लोग हैं उनको सिर्फ ऑल इंडिया कोटे के लिए ही एलिजिबल है। लेकिन उनको counselling जो है ये आयुष counselling, इसका वेबसाइट्स वगैरह मैं आपको बता दूंगा। सीजी हेल्थ पे भी जाके आप इंफॉर्मेशन लेते हैं या C G dot Ayush dot nic dot in में भी जाके आप इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो जो प्राइवेट के जो चार कॉलेजेस हैं उसका ये ऑल इंडिया कोटा में पूरे इंडिया के कोई भी बच्चा पार्टिसिपेट कर सकता है। और इसके बाद ये जो चारों के जो स्टेट कोटा वाली सीट है जो आपको पचासी परसेंट है, ये पचासी परसेंट है और ये आपको पंद्रह परसेंट है। तो ये पचासी परसेंट के लिए आपको chhattisgarh के ही बच्चे एलिजिबल रहेंगे। और यहाँ पर ऑल इंडिया के कोई भी बच्चा, चाहे वो chhattisgarh से हो या chhattisgarh का बाहर का हो, वो एलिजिबल है। आप नंबर ऑफ सीट्स देखिएगा तो देखिए, अगर, अ, अगर अपन देखते हैं, अ, एक मिनट, शुरू का जो ये है ना, ये आपको गवर्नमेंट है, एक मिनट, ये जो मैं बता रहा था ये एक्चुअल में इन चारों के लिए, इन चारों के लिए, ठीक है। अच्छा, अब नंबर ऑफ सीट्स देखिएगा, टोटल नंबर ऑफ सीट्स, तो इसको जोड़िएगा तो ये आपको आएगा लगभग साठ। यानी राजीव लोचन जो चंदखुरी, राजीव लोचन आयुर्वेद चिकित्सा महाविद्यालय एवं चिकित्सालय जो चंदखुरी में, उसमें टोटल साठ सीट है। इक्यावन स्टेट कोटा जिसमें सिर्फ chhattisgarh के बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे, नौ ऑल इंडिया कोटा जिसमें chhattisgarh और बाहर के दोनों बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे, ठीक है। इन इसका Registration जो होगा वो पंद्रह सौ रुपये से होगा, इसका Registration आपको पंद्रह सौ रुपये से होगा और इसमें आपको कैटेगरी वाइज रहेगा। अगर आप एस सी, एस टी या ई डब्ल्यू एस से हैं तो आपको नौ सौ लगेगा, और अगर आप ओ बी सी से हैं, ओ बी सी है और यू आर है तो आपको पंद्रह सौ रुपये लगेगा। अच्छा, ये दोनों आपको गवर्नमेंट है तो गवर्नमेंट में जो पचासी परसेंट सीट है वो आपको टोटल चौंसठ चौंसठ होता है, यही यहाँ पे counselling होगा। जो गवर्नमेंट का है, जो पंद्रह परसेंट जो सीट बचता है उसकी counselling अलग बॉडी करती है, ऑल इंडिया बॉडी करती है, तो उसके लिए आपको दूसरी बार मतलब अलग इंफॉर्मेशन के साथ उसका Registration वो दूसरी जगह होगा, ठीक है। तो ये राजीव लोचन में आप देख लिए साठ सीट है। अगर अपन भारती का देखेंगे तो भारती में पचासी प्लस पंद्रह टोटल हंड्रेड सीट है, पचासी स्टेट का और पंद्रह ऑल इंडिया का। अगर मान लीजिए कि हम लोग इसका देखते हैं, राजनांदगांव में जो है chhattisgarh आयुर्वेद चिकित्सा महाविद्यालय मनकी राजनांदगांव, इसमें भी आपको टोटल देख सकते हैं साठ सीट है, इक्यावन प्लस नौ, इसमें भी देखिएगा इक्यावन प्लस नौ साठ सीट है। यानी टोटल नंबर ऑफ सीट्स अगर अपन देखते हैं तो टोटल नंबर ऑफ सीट्स कितने हो गए, ये आपको इसमें साठ हो गए, ठीक है, इसमें आपको सौ हो गया, इसमें आपको साठ हो गया और इसमें आपको साठ हो गया। ये मैं बात कर रहा हूं BAMS का, किसकी बात कर रहा हूं, BAMS का। BHMS का अलग होगा, ठीक है। अब गवर्नमेंट की बात करते हैं, गवर्नमेंट में यहाँ पे सिक्सटी फोर, ये गवर्नमेंट का है। गवर्नमेंट में सिर्फ दो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है, एक आपको अनुपम गार्डन के पास में है जो आपको एनआईटी से थोड़ा सा आगे है, तो वो वहाँ का नाम है, आप देख सकते हैं श्री नारायण प्रसाद अवस्थी, अ, शासकीय आयुर्वेद महाविद्यालय, इसमें चौंसठ सीट है। और शासकीय आयुर्वेद महाविद्यालय चिकित्सा बिलासपुर, जो बिलासपुर में है, उसमें भी चौंसठ सीट है। यानी टोटल आप देख सकते हैं तो ये आपको, आपको आ जाएगा आठ, छः छः बारह, छः तीन अठारह, छः छः चौबीस, छः पच्चीस तीस और दस, चालीस, मतलब 408 सीट आपको BAMS में है। अब रहा बात BHMS, तो BHMS में भी आपको सिर्फ एक प्राइवेट कॉलेज है, कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज नहीं है, दैट इज पांचवा नंबर। यहाँ पे पांचवा नंबर है और यहाँ पर आपको सातवां नंबर पे है, क्योंकि दो आपको गवर्नमेंट आ गया। तो ये जो दो है उसमें यहाँ पे 42 सीट है और यहाँ पे आप देख सकते हैं 8 सीट है, तो 42 और प्लस 8 कितना हो गया, 50, यानी इसमें टोटल BHMS में 50 सीट है। मैं इसका फुल फॉर्म बताता हूँ, ये bachelor of Ayurvedic medical science और ये होता है bachelor of homeopathy medical science. और BNYMS bachelor of N मतलब होता है नेचुरल और वाई मतलब होता है योगा, मतलब योगा नेचुरल एवं योगा शास्त्र से जो पढ़ाई दिलाने वाला एक ही कॉलेज है, दैट इज 8 नंबर, उसका नाम है श्री महावीर प्राकृतिक एवं योग विज्ञान चिकित्सालय महाविद्यालय नगपुरा दुर्ग। इसमें टोटल नंबर ऑफ सीट्स 50 है। कट ऑफ की बात करें तो गवर्नमेंट में आपको 400 के आसपास अगर आपका मार्क्स है, 400 से ऊपर, तो आपको जनरली BAMS में गवर्नमेंट में मिल जाता है। गवर्नमेंट में फीस बहुत कम है, BAMS बोल रहा हूँ, हाँ BAMS ठीक है। और अगर प्राइवेट की बात करें तो लगभग लगभग मान के चलिए कि आपको 300 से 400 के बीच में मार्क्स होना चाहिए, वही कट ऑफ जाता है। फीस की बात करें तो गवर्नमेंट में फीस बहुत कम है, है ना, आप पता लगा लीजिएगा, बहुत कम ही फीस है। और प्राइवेट में लगभग लगभग अलग अलग फीस है, जैसे भारती का 1,25,000 रुपये, ऐसे 1 लाख के रेंज में आपको फीस मिलेगा, सिर्फ ट्यूशन फीस, मतलब ट्यूशन ये सब होस्ट-, हॉस्टल वोस्टल अलग से रहता है। तो आई होप कि आपको ये जानकारी समझ में आ गई होगी, क्योंकि जिन बच्चों का MBBS में नहीं होता है वो लोग एक बार BAMS के लिए ट्राई भी करते हैं। हालांकि मेरे से अगर पूछिएगा तो मैं यही बोलूँगा कि हैव अ ड्रॉप, है ना, एक ड्रॉप लीजिए और आगे बढ़िए, क्योंकि BAMS में एक बार आपने एडमिशन ले लिया तो फिर आपको ये कोर्सेज बिल्कुल जितने दिन का MBBS का कोर्स होता है, साढ़े चार साल प्लस वन साल इंटर्नशिप, सेम आपको यहाँ पे भी होता है, साढ़े चार साल प्लस वन साल इंटर्नशिप, लगभग उतना समय आपको लग ही जाता है। लेकिन कहीं ना कहीं देखा जाए कि MBBS डॉक्टर से थोड़ा सा, अ, वरीयता इसमें कम दी जाती है, ठीक है, कोई बात नहीं, आप चाहें तो इसको भी कर सकते हैं। अच्छा, इसमें कुछ कुछ नोटिस दिया गया है, आप इस नोटिस को देख पढ़ सकते हैं, है ना। इस नोटिस में कोई बहुत, अ, अ, अलग बातें नहीं ली हुई है, बहुत सिंपल सी बातें हैं जो आपको cgdme का अगर आपने counselling किया है तो उसमें आपको सब चीज़ इंक्लूड है। फिर भी मैं एक बार पढ़ के बताता हूँ। संस्था सीटों की संख्या अपरिवर्तनीय है, सभी कोई जानते हैं जो सीट्स होते हैं ना वो आपको चेंज हो सकते हैं। आयुष महाविद्यालय जिन्हें भारत सरकार आयुष मंत्रालय होम्योपैथी संबंधित है, यही सब आपको नोटिस वगैरह आप इसको एक बार चाहे तो पढ़ सकते हैं। मैं इसको आपको दे देता हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको पूरी नोटिस की जान एक कॉपी चाहिए तो हमारे कम्युनिटी पोस्ट में आप जाइएगा, आपको नोटिस अवेलेबल है। अच्छा, मैं आपको वेबसाइट बताता हूँ जहाँ से आपको ये नोटिस मिल सकता है या फिर जहाँ पे आपको counselling करना है। देखिए वेबसाइट यहाँ पे लिखा हुआ आप देख सकते हैं, आई होप आपको दिख रहा होगा, C G Ayush dot admission dot nic dot in. आप इस वेबसाइट पे जाएंगे, आपको पूरी जानकारी इंफॉर्मेशन वगैरह मिल जाएगा। C G Ayush dot admission dot nic dot in मैंने भी वहीं से आपको डाउनलोड किया है, ठीक है। आप भी जाएं तो C G Ayush at the rate Gmail dot in, ये इनका मेल I D है, ये वेबसाइट पे आपको जाना होगा।
तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो आप इस, इसे अदर बच्चों को भी शेयर कीजिएगा, मतलब ज़रूरी है जिसको उसको शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, है ना, थैंक यू।